इस गेम में अभी तक हमने प्रोग्राम किया है कि ये जो गीगा स्प्राइट है ये एरो कीज से लेफ्ट राइट या डाउन और अप मूव करती है, और अगर ये इस ब्लू लाइंस को टच करती है, मेज़ की ब्लू लाइंस को टच करती है, तो कोलिजन हो जाता है और स्प्राइट वापस स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाती है। तो अब हम इस गेम का कोई एंड पॉइंट डिफाइन करते हैं कि जब स्प्राइट फाइनली मेज़ कवर करके यहाँ आएगी तो क्या होगा। तो इस रिवॉर्ड के लिए हम कोई और स्प्राइट सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर केक को सिलेक्ट कर रहा हूँ, मैं केक का साइज़ छोटा कर रहा हूँ, मे बी 35, और केक को यहाँ प्लेस कर रहा हूँ कि जब ये स्प्राइट पूरा मेज़ क्लियर करके यहाँ आए और केक को टच करे तो क्या हो। तो जैसे हमने कोलिजन डिफाइन किया था वैसे ही हम डिफाइन करते हैं कि जब ये स्प्राइट केक को टच करे तो क्या हो। तो इसके लिए हम सेंसिंग में जाते हैं और ये टच माउस पॉइंटर, जिसका कि अगर हम ड्रॉप डाउन खोलें तो हमें एज और स्प्राइट मिलता है। तो हम यहाँ डिफाइन कर रहे हैं कि अगर ये गीगा स्प्राइट जो है ये केक स्प्राइट को टच करे तो क्या हो, जैसे हमने पहले यहाँ टचिंग कलर का डिफाइन किया था। तो अगेन ये सेंसिंग वाली स्प्राइट्स के लिए हमारे को कंडीशनल स्टेटमेंट चाहिए और हम, अ, वेट अंटिल कंडीशनल स्टेटमेंट लेते हैं और हम कह रहे हैं कि giga sprite wait until touching cake and if touching cake then, तो फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं लुक्स में जाके कि से, hmm, that's delicious and maybe कुछ और कह सकते हैं उसके बाद लाइक थैंक यू। और अगेन अगर हम इसको इस कंडीशन को ऐसे रखेंगे तो ये केवल एक बार एग्जीक्यूट होगी। हम चाहते हैं कि ये कंडीशन फॉरएवर कंप्यूटर चेक करता रहे, तो हम वापस कंट्रोल में जा रहे हैं, एक फॉरएवर लूप में इसको डाल रहे हैं और फिर एक ट्रिगरिंग इवेंट डिफाइन कर रहे हैं जो हम यहाँ कह रहे हैं when green flag is pressed. तो हम इसको टेस्ट करके देखते हैं कि ग्रीन फ्लैग प्रेस किया और हमने इस स्प्राइट को चलाना शुरू किया। तो टेस्ट करने के लिए मैं इसको ड्रैग कर रहा हूँ और अब हम देखते हैं कि अगर ये स्प्राइट केक को टच करता है तो दैट्स डिलीशियस, थैंक यू। तो ये हमारा एक अच्छा गेम बन गया है यहाँ तक। इसको और डिफिकल्ट बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम इसमें कोई और कैरेक्टर डाल सकते हैं जो रैंडमली मूव करे और उससे भी हम एक कोलिजन डिफाइन कर दें। तो मैं वापस एक नई स्प्राइट ढूंढ रहा हूँ। तो इनमें से आप कोई भी जो स्प्राइट आपको थोड़ी सी, अ, लगे कि, अ, एनिमी टाइप की स्प्राइट है वो आप ले सकते हो। अ, मैं यहाँ पे ये, अ, फिश ले रहा हूँ, पफर फिश, और मैं इसका साइज़ छोटा कर देता हूँ थर्टी फाइव मे बी फोर्टी। और अब हमें, हम क्या कह रहे हैं कि ये जो पफर फिश है ये मे बी थोड़ा और बड़ा फिफ्टी, ये रैंडमली इस स्टेज में घूमेगी और अगर ये कोलाइड करेंगे तब भी ये sprite back to the starting position पहुंच जाएगी। तो हम वापस गीगा वॉकिंग की स्प्राइट पे जाते हैं और हम ये जो कोलिजन है इसी को हम रिपीट कराना चाहते हैं, uh, इसी तरीके का एक और सिमिलर बनाना चाहते हैं, तो हम इसको यहाँ डुप्लीकेट कर लेते हैं। पर इंस्टेड ऑफ टचिंग कलर हम जाके कहते हैं सेंसिंग में कि when touching a particular sprite, और अब जब हम ड्रॉप डाउन खोल रहे हैं तो केक के साथ साथ पफर फिश का भी जो एक और स्प्राइट है वो भी यहाँ पर है, तो हम इसको डाल देते हैं। और फिर से हम कहते हैं कि कंट्रोल में जाके forever check for this condition, और इसमें भी हम कोई स्टार्टिंग इवेंट डालते हैं when green flag is clicked. और पफर फिश को फिर हम प्रोग्राम कर रहे हैं कि ये रैंडमली मूव करे, तो हम कह रहे हैं कि when green flag is clicked motion में एक ब्लॉक है कि glide to random position for one second, और इसको भी हमारे को एक फॉर एवर लूप में डालना पड़ेगा क्योंकि हम चाहते हैं कि वो फॉर एवर ग्लाइड करती रहे। तो जब ये लॉन्ग डिस्टेंस जा रही है तो वन सेकेंड बहुत फास्ट मूवमेंट हो रहा है और हम इसकी वजह से गेम बहुत डिफिकल्ट होगा, हम स्प्राइट को इतना फास्ट मूव नहीं करा पाएंगे, तो इसलिए हम इसको मे बी थ्री सेकेंड्स कर देते हैं ताकि हमारे स्प्राइट को चांस मिले इसको डॉज करने का। तो अब हमारा गेम बन गया कि हम स्प्राइट को कंट्रोल कर रहे हैं और स्प्राइट चाहे ब्लू लाइन से टच करे या वो फिश को टच करे, दोनों ही कंडीशंस में कोलिजन होगा और स्प्राइट जो है वो वापस स्टार्टिंग पोजीशन पे पहुंच जाएगी। और गेम का रूल क्या है कि हमारे को इवेंचुअली इसको यहाँ तक लाना है और जैसे ये केक टच करेगा तो हम कहेंगे कि that's delicious thank you. Story को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, क्योंकि हम लास्ट में कह रहे हैं दैट्स डिलीशियस थैंक यू, तो मे बी हम शुरू में कुछ कहना चाहते हैं ताकि गेम का कुछ जो है कॉन्टेक्ट सेटअप हो जाए। तो हम वापस लुक्स में जाके यहाँ कह सकते हैं।
स्प्राइट कहेगा I am so hungry for two seconds और फिर से मे बी टू सेकेंड्स के लिए कि help me eat the cake. तो इस तरीके से हमने ये बोल दिया। तो अगर अब हम देखते हैं, हम स्टार्ट करते हैं, I am so hungry help me eat the cake, और उसके बाद हम इसको मूव करते हैं। ब्लू लाइंस को हमें टच नहीं करना है और उस पफर फिश को हमें टच नहीं करना है। उन दोनों ही कंडीशन में कोलिजन होगा और गेम है कि इसको केक तक पहुंचाना है। तो अगले वीडियो में हम एक और गेम बनाना सीखते हैं, कार रेस का।